रूस और यूक्रेन का युद्ध अभी भी लगतार जारी है लेकिन ये युद्ध सिर्फ रश्या और यूक्रेन के बीच नहीं रह गया है बलकि कई देशों का involvement अब इस युद्ध में देखा जा रहा है हाल ही में रश्या और इरान की दोस्ती से अमेरिका में खलबली मच गई है अमेरिका डर गया है और अमेरिका के पसीने चूट रहे हैं लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है ये आपको बता देते हैं दरसर हाल ही में इरान ने रश्या की मदद का एलान किया दोसो से जादा बैलिस्टिक मिसाइलों को देने का एलान किया जिसके बाद अमेरिका के पसीने चूट गए हैं इरान की FATH-360 बैलिस्टिक मिसाइल की रूस की आपूर्ती ने अमेरिका को भी डरा दिया है यहां तक की यूरोपियन यूनियन ने सप्लाई की खबर की पुष्टी हो जाने पर इरान पर और कई प्रतीबन लगाने की चेतावनी जारी कर दी है आखिर रूस और यूक्रेन युद में इस्तमाल होने वाली ये मिसाइले ऐसी क्या खास है और इन में क्या खूबिया है जो इसे बेहत खतरनाक और मारत बनाती है ये आप जान लीजे जिससे अमेरिका डर गया है अमेरिका के पसीने चूट रहे है दर असल FATH 360 एक SRBM मिसाइल है जिसका मतलब होता है शौट रेंज बालिस्टिक मिसाइल ये मिसाइलें अपने सटीक निशाने और मोबिलिटी के लिए जानी जाती हैं इनकी मोबिलिटी इतनी शांदार है कि इन्हें ट्रेस करना मुश्किल होता है बहुत मुश्किल FATH 360 ठोस इंधन वाली बैलिस्टिक मिसाइल है जिसके बारे में दावा किया जाता है कि इसकी सीमा लगभग 75 मील है ये दुश्मन के सैन प्रतिष्ठानों और बुन्यादी धांचे को तहस नहस करने की शमता रखती है इस एक मिसाइल का वज़न 787 किलोग्राम बताया जात है इसकी गती यानि स्पीड की बात करें तो MACH 3 से 4 है लिट फ्यूल से बनी हुई ये बैलिस्टिक मिसाइल 120 से 300 किलोमीटर की सीमा के साथ तेजी से तैनाती कर सकती है FATH 360 150 किलोग्राम का वार हैट कैरी कर सकती है अब चुकि ये छोटी है और मोबिलिटी देती है तो इसक करने वाला कई तरह से रूस को अपर हैंड देगा इसके इसी डिजाइन के कारण इसे रोपना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाता है तो ये बैलिस्टिक मिसाइल कितनी खतरनाक है ये तो आप जान रहे हैं ये एक खास तरह के अत्याधुनिक गाइडिन्स सिस्टम का इस्तमाल करती है साटलाइट नाविगेशन के जरिये 30 मीटर की एक्यूरिसी हासिल भी कर लेती है एफटी एच थी सिस्टी ट्रक पर लगे सिस्टम से लाँच किया जाता है जो कई मिसाइलों को तैनात करने में सक्षम भी है विशेशग्यों का मानना है एक्सपर्ट का ये परे अपने टारगिट को निशाना बनाने में ताकत मिलेगी इसलिए अमेरिका डरा हुआ है इरान के रूस को मिसाइल देने के रिपोर्ट के बीच यूकरेन और अमेरिका में मची खल्बली पर इराण ने सक्त रेयक्शिन दिया इरान ने कहा है कि हम पर मिसाइल सप्पला का आरोग वो लोग लगा रही है जो युद में एक पक्ष विशेश को सबसे जादा हत्यार देते रही है इरान ने कहा है कि रूस को मिसाइले भेज़े जाने की रिपोर्ट मनो वज्यानिक युद्ध है और इरान किसी भी एक पक्ष का सपोर्ट नहीं करता है जबकि खुद अमेरिका की ओर से युक्रेन को रूस युक्रेन युद में फाइटर जेट और मिसाइल दिये जाते रही है ऐसा इरान का कहना है युक्रेन ने भी रूस को हत्यारों की मदद मिलने पर आपत्ती जताई है इरान के विदेश मंतरी ने कहा है इरान पर आरोप लगाने वाले दो लोग जो युद्ध के एक पक्ष के सबसे बड़े हत्यार निर्यातकों में से एक हैं। क्योंकि एरान का ये कहना है कि हमेशा से ही रश्या और युक्रेन के युद्ध में अमेरिका मदद करता आ रहा है युक्रेन की और ऐसे में इसलिए अमेरिका ये सोच रहा है कि एरान बहुत ज़्यादा मदद रश्या की कर रहा है। ये तो आने वाला समय ही बताएगा तो फिलाल बैलेस्टिक मिसाइल क्या है इसकी खूबिया क्या है और अमेरिका क्यों डरा हुआ है अमेरिका के पसीने क्यों निकल रहे हैं ये हमने आपको बताया आप क्या राय रखते हैं इस युद्ध को लेकर और इस डील को लेकर हमें आप comment कर बता सकते हैं और भी ऐसे कई वीडियो के लिए हमें subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले